नमस्कार दोस्तों, welcome to Kairos UPSC right time at the right moment. तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के हमारे UPSC के डेली mcqs की। सबसे पहला एमसीक्यू आपके सामने है, consider the following statement about Matsya 6000। देखिए अभी हाल ही में मत्स्य 6000 काफ़ी CURRENTAFFAIRS में चर्चा में रहा हुआ है। क्यों रहा हुआ है यह हम बाद में जानेंगे, पहले आप लोगों ने इसको पढ़ लिया हो तो बताइए यहाँ पे जो तीन सेंटेंस दिए हैं उनमें से how many sentence are correct. पहला, it is a unmanned submersible vehicle developed by National Institute of Ocean Technology यानी कि NIOT। देखिए पहला सेंटेंस क्या कह रहा है कि भैया यह अनमैन्ड सबमर्सिबल व्हीकल है जिसको NIOT ने डेवलप किया हुआ है। दूसरा, it relies only on gravity, water and lithium ion batteries for power. मतलब कि यह पावर के लिए ग्रेविटी, वाटर और लिथियम आयन बैटरीज के ऊपर डिपेंडेंट है। तीसरा, it was develop under the Samudrayaan mission to facilitate humans in the deep ocean in exploring mineral resources. ठीक है, चलिए यहाँ पे हमें तीन सेंटेंस दिया है, उनमें से पहला सेंटेंस और तीसरा सेंटेंस आप देखो, क्या लगता है? पहले सेंटेंस में आपको कहा रहा है कि भैया यह अनमेन्ड सबमर्सिबल व्हीकल है, और तीसरे सेंटेंस में कह रहा है कि यह फैसिलिटेट कर रहा है ह्यूमंस को कहाँ पे, डीप एक्सप्लोरेशन में। तो इससे आपको थोड़ा बहुत क्या मिल जाएगा, आपको जिस्ट मिल जाएगा कि नहीं मैंने पढ़ा था कि यह विथ ह्यूमन है। तो पहला सेंटेंस हमारा गलत है, दूसरा सेंटेंस बिल्कुल हमारा सही है और तीसरा सेंटेंस जो है ये भी हमारा सही है। तो यहाँ पे दूसरा और तीसरा सेंटेंस सही है, यानी कि ऑप्शन बी जो है यह हमारा बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए देख लेते हैं क्या है। तो समुद्रयान मत्स्य 6000 कुछ ऐसा दिख रहा है जो कि आप यहाँ पे इमेज में देख सकते हो, ठीक है। और इनके खास अगर हम फीचर्स के बारे में देखें तो यह ग्रेविटी, वाटर और लिथियम आयन बैटरीज के ऊपर रिलायज है, ठीक है। और इसको किससे बनाया हुआ है, इसको बना हुआ, बनाया हुआ है 80 एम एम थिक टाइटेनियम एलॉय से बनाया हुआ है। क्यों? क्योंकि देखिए क्या होता है कि जो हमारा ये समुंदर की सतह है उससे जितना नीचे जाएंगे उतना हमें क्या लगेगा, पानी का प्रेशर लगेगा। और उस प्रेशर को हैंडल करने के लिए हमारे पास ऐसा कोई व्हीकल होना चाहिए कि जिससे पानी क्या ना कर सके, पानी जिससे अंदर ना घुस सके, ठीक है। इसीलिए हमने 80 एम एम थिक क्या बनाया है, टाइटेनियम एलॉय से इसकी बॉडी को बनाया है, जो कि हमारे प्रेशर को 600 टाइम्स क्या कर सके, एब्जॉर्ब कर सके, उसको टॉलरेट कर सके, ठीक है। चलिए, तो यह क्या है, तो यह इंडिया का पहला कैसा है, मैन सबमर्सिबल मत्स्य 6000 है, जिसको अभी टेक किया गया है कहाँ है, बे ऑफ बंगाल में, ठीक है। किन्होंने डेवलप किया है, तो NIOT चेन्नई ने। क्या है यह? समुद्रयान मिशन का एक भाग है, ठीक है। और ऐसा बनाने वाला इंडिया दुनिया का सिर्फ छठा कंट्री बना है। पैसे पहले यूएसए, रसिया, जापान, फ्रांस और चाइना ने ऐसा किया हुआ है कि वह लोग समंदर में 5000 मीटर अंदर जा सकते हैं, ठीक है। अब हमारे पास भी कैपेसिटी है और हमारे पास कैपेसिटी कितनी है? 6000 मीटर की, ठीक है। चलिए नेक्स्ट एमसीक्यू आपको बहुत सारा नॉलेज दे के जाने वाला है। आई एम श्योर आप लोग में से लग-, करीब करीब मैं कह सकता हूं कि 50% प्लस ऐसे व्यूअर्स होंगे कि जिनको इस स्कीम के बारे में अच्छे से पता नहीं होगा। चलिए देख लेते हैं पहला scheme, Shreyas is a central sector scheme. क्या यह बात सही है? तो ये बात बिल्कुल सही है। दूसरा, it is for providing industry apprenticeship opportunities to all scholars through the national apprenticeship promotional scheme. मतलब कि यह जो स्कीम है, यह स्कीम के अंतर्गत क्या हुआ है, तो एनएपीएस के अंतर्गत हम सभी लोगों को क्या करेंगे, हम सभी लोगों को अप्रेंटिसशिप प्रोवाइड करेंगे। अब देखिए यह क्वेश्चन किस लिए बनाया हुआ है, यह इसलिए बनाया हुआ है कि अभी श्रेयस स्कीम जो है, यह श्रेयस स्कीम काफ़ी CURRENTAFFAIRS में थी, लेकिन यह श्रेयस स्कीम यह नहीं जिसके ऊपर हमारा एमसीक्यू है, ठीक है, यह स्कीम नहीं है। यह स्कीम के जो CURRENTAFFAIRS में थी यह हम एक्सप्लेनेशन में समझाएंगे आपको, लेकिन ये जो स्कीम है ये और दूसरी वाली सब अलग है। सर आप ज़्यादा कंफ्यूज कर रहे हो हम लोगों को, आप बता रहे हो कि करंट में था इसलिए एमसीक्यू बनाया, लेकिन जो एमसीक्यू बनाया वो श्रेयस नहीं है, कोई दूसरी श्रेयस है। जी हाँ फ्रेंड्स, यही बात है। पहले देख लेते हैं एमसीक्यू, तो पहला सेंटेंस सही है, दूसरा सेंटेंस गलत है, क्योंकि यहाँ पे ऑल स्कॉलर्स थोड़ी ना आएंगे भैया, सभी लोगों को थोड़ी ना हमें अप्रेंटिसशिप के लिए प्रोवाइड करनी है, ठीक है। उसके लिए क्या होने चाहिए, एलिजिबल होने चाहिए, ठीक है। तो दूसरा सेंटेंस गलत है, हमें पूछा है करेक्ट वाला, तो यहाँ पे ओनली ए, सिर्फ एक ही सेंटेंस हमारा सही होगा। देखिए अब देख लेते हैं हम क्या कहना चाहते हैं। तो सबसे पहले आप याद रखिए कि श्रेयस स्कीम जो है, यह श्रेयस स्कीम दो प्रकार की है, एक और दूसरी। उनमें से पहली स्कीम जो है उसका फुल फॉर्म क्या है, scheme for higher education youth in apprenticeship and skill, ठीक है। चलिए अब सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम इस स्किल के, इस स्कीम के बारे में जानते हैं। तो यह जो स्कीम है यह सेक्टर सेक्टर स्कीम है।
दूसरी चीज़ यह क्या करती है, यह करती है providing industrial apprenticeship opportunity to general graduates. याद रखिए सभी को नहीं, सिर्फ जनरल ग्रेजुएट को हम प्रोवाइड करेंगे, और किनके थ्रू, एन ए पी एस यानी कि नेशनल अप्रेंटिसशिप प्रमोशनल स्कीम के थ्रू करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे हमारे जो यूथ जो है, यह यूथ को क्या मिलेगा, जॉब वर्क एक्सपोजर मिलेगा। एक और चीज़ याद रखिए कि ये जो श्रेयस स्कीम है, इस स्कीम में तीन सेंट्रल मिनिस्ट्री एक साथ आई हुई है। कौन कौन सी? सबसे पहला भैया ministry of human resource development, या फिर आप कह सकते हो एजुकेशन मिनिस्ट्री, ठीक है, क्योंकि स्किल देनी है तो स्किल देने का काम करीब करीब हमारे स्कूल वाले भी कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको याद रखना है पहली वाली श्रेयस स्कीम में तीन सेंट्रल मिनिस्ट्री आई हुई है, उनमें से पहला हो गया एजुकेशन या फिर एम एच आर डी, दूसरा हो गया आपका स्किल मिनिस्ट्री, तीसरा हो गया लेबर मिनिस्ट्री, ठीक है। तो ये हमने बात कही श्रेयस स्कीम, इसकी के ऊपर हमारा एमसीक्यू था जो कि शायद आपका सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है। चलिए ये पहला वाला हमने समझ लिया, अब हम चलते हैं श्रेयस दूसरा वाला। याद रखिए पहले वाले का फुल फॉर्म हमने क्या पढ़ा है, scheme for higher education youth in apprenticeship skill. अब चलते हैं दूसरे की ओर, ये आ गया दूसरा। दूसरा का फुल फॉर्म क्या है, scholarship for higher education for young achiever scheme यानी कि श्रेयस स्कीम। क्या बात कर रहे हो सर, मोदी गवर्नमेंट से गलती हो गई क्या? जी हाँ, यह गलती इसलिए हो गई है क्योंकि उन लोगों ने जो ये एब्रोगेशन बनाया हुआ है तो दोनों का एब्रोगेशन सेम बना दिया हुआ है। कैसा बन गया है? सेम बना दिया हुआ है, ठीक है। दोनों का नाम क्या निकाला उन लोगों ने? उन लोगों ने दोनों का नाम निकाला है श्रेयस। तो ये पहला हमने बताया आपको पिछले स्लाइड में कि भैया दो प्रकार की है, उनमें से पहली जो है उनमें तीन मिनिस्ट्री काम करती है, और दूसरी वाली जो यह स्कीम है, यह स्कीम आती है किन के अंदर? यह आती है सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री के अंदर, ठीक है, सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री के अंदर। अब सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री के अंदर जो स्कीम आती है उसका फुल फॉर्म है scholarship for higher education for young achiever scheme, जो कि किन के लिए है? ओबीसी और अदर्स के लिए, यानी कि जो भी आपके वीकर सेक्शन है उनके लिए यह स्कीम है। 2021-22 से लेके 2025-26 तक यह चलेगी। और इनमें हम चार प्रकार की सेंट्रल स्कीम को क्या करेंगे, सब स्कीम बनाएंगे, ठीक है। उनको कंप्राइज करके हमने बनाया हुआ है श्रेयस। और चार कौन कौन सी है? पहली top class education for S Cs. हम क्या करेंगे, एससी के बच्चों यानी कि शेड्यूल कास्ट के लिए हम टॉप क्लास एजुकेशन एश्योर करेंगे, ठीक है। दूसरी scheme Free coaching scheme for SC and OBC, ठीक है, मतलब कि क्या करवाएंगे हम, फ्री कोचिंग करवाएंगे। आपको पता होगा कई सारे डिस्ट्रिक्ट में UPSC और अपने यहाँ की STATEPCS के प्रमोशन के लिए क्या किया जाता है, उन लोगों को मतलब, अ, हमारे जो वीकर सेक्शन है उनको क्या कहा जाता है, क्या करवाया जाता है, फ्री एजुकेशन दिलाया जाता है। उसके बाद आते हैं तीसरे नंबर पे। तीसरा नंबर है national overseas scheme for SC, मतलब कोई शेड्यूल कास्ट का लड़का या लड़की, मतलब कोई भी आगे पढ़ने के लिए बाहर जाना चाहता है, ठीक है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, उसके लिए हम उसको प्रमोट करते हैं, हम उसको फाइनेंशियल असिस्टेंट देते हैं। और चौथा नंबर की जो स्कीम है यह है national fellowship for SC, ठीक है, और इसमें हम क्या करते हैं, हम इसमें क्या करते हैं, एससी स्टूडेंट्स को हम हायर एजुकेशन के लिए क्या प्रोवाइड करते हैं, हम प्रोवाइड करते हैं उनको फेलोशिप। तो अच्छे से आपको याद हो गया होगा, श्रेय स्कीम एक है लेकिन यह एक नहीं दो है, दोनों के नाम अलग-अलग है। एक में आपको देना है स्किल, और स्किल के लिए तीन मिनिस्ट्री एक साथ आई है। कौन कौन सी स्किल आया, मतलब स्किल तो आएगा ही आएगा, मतलब कि एक आपका स्किल मिनिस्ट्री हो गया, एक आपका एमएचआरडी या फिर एजुकेशन मिनिस्ट्री हो गया, और एक आपका लेबर मिनिस्ट्री हो गया। और जो दूसरी है, ये दूसरी में कौन सी है, सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री हो गया, ठीक है। चलिए आई होप आप लोग श्रेय स्कीम को अच्छे से जान गए होंगे। चलिए अब अच्छे से जान गए होंगे तो थोड़ा सा अपने फ्रेंड्स को भी बताइए कि भैया इस चैनल पे इतने अच्छी तरीके से कोई भी स्कीम के बारे में बताया जाता है, ठीक है। चलिए next MCQ, consider the following statement about Bima Sugam. चलिए लेटेस्ट में था बीमा सुगम के बारे में, अभी न्यूज़ आई है कि इसमें 85 करोड़ का जो बजट था उसको बढ़ा के कितना कर दिया है, 200 करोड़ कर दिया है। पहला sentence, Bima Sugam serve as a comprehensive online marketplace where customers have access to wide range of insurance options offered by various insurance companies. दूसरा, it will be introduced by IRDAI. तीसरा, Bima Sugam focuses on enhancing the efficiency of claim settlement, मतलब कि यह क्लेम सेटलमेंट में क्या करेंगे, झड़प लाएंगे, स्पीड बढ़ाएंगे। तो हमें पूछा है how many sentences are correct, तो यहाँ पे भैया तीनों के तीनों सेंटेंस कैसे है, सही है, ठीक है। देखिए आप लोगों को एक चीज़ यहाँ पे कंफर्म कर दूं, फिलहाल तो ये एमसीक्यू हमारा ऑप्शन सी सही है। चलिए एक काम करता हूँ, पहले ये एमसीक्यू खत्म करते हैं, उसके बाद में आपको बताता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे तीनों के तीनों सेंटेंस सही है, क्योंकि अभी क्या हुआ है, आईआरडीए ने क्या किया हुआ है, फॉर्म किया हुआ है एक स्टीयरिंग कमेटी को, जो कि क्या होगी, एपेक्स डिसीजन मेकिंग बॉडी होगी, किसके लिए, बीमा सुगम प्लेटफॉर्म के लिए, ठीक है। बाकी की सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे लिखी हुई है, आपको क्या करना है, वीडियो को पॉज और उसके बाद करना है वीडियो को प्ले। चलिए मैं जो कह रहा था कि भैया हमारा जो यह वीडियो आया है, यह वीडियो का हमारा पर्पस क्या है यह आप जान लो।
आप कहीं से भी CURRENTAFFAIRS कर रहे हो, लेकिन आपको आना है हमारी चैनल पे क्या करने के लिए, उस CURRENTAFFAIR की प्रैक्टिस करने के लिए। जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक आपको पता नहीं चलेगा कि CURRENTAFFAIRS में हमने जो पढ़ा है वो रिलेवेंट है या फिर नहीं है। ठीक है, मतलब कि हम हमारे वीडियोस में थोड़ा बहुत एक्सप्लेनेशन देते हैं, अगर कोई कंफ्यूजन है तो वो कंफ्यूजन हम आपका क्या करेंगे, आपका दूर करेंगे, लेकिन हम पूरा CURRENTAFFAIRS फिलहाल इस वीडियो में लाने की सोच नहीं रहे। ठीक है, मतलब कि आने वाले टाइम में हम क्या करेंगे, हमारे लिए प्रायोरिटी जो है यह आपके ऊपर आपके एमसीक्यू की प्रैक्टिस करना है। ठीक है, चलिए next MCQ, consider the following pair about Asiatic lion. चलिए एशियाटिक लायन के ऊपर जो जोड़ियां दी गई है यह बतानी है। पहला है आईयूसीएन वल्नरेबल, दूसरा है CITES appendix 1 for population of India, तीसरा है वाइल्ड लाइफ एक्ट 1972, उसमें शेड्यूल 1 में है। चलिए बताइए कितने करेक्ट है। पहला, पहला तो गलत है, क्यों? क्योंकि यह एशियाटिक लायन जो है यह वल्नरेबल नहीं है। दूसरा, दूसरा सही है, तीसरा, तीसरा भी सही है। तो हमें क्या मिल गया आंसर, हमें पूछा है करेक्ट वाला, तो भैया ऑप्शन बी जो है यह हमारा सही आंसर होगा। क्यों सही आंसर होगा? क्योंकि जो हमारा लायन है यह लायन कैसा है, वल्नरेबल है, लेकिन जो एशियाटिक लायन है यह कैसा है, एंडेंजर्ड लायन है। सर जी ये क्वेश्चन आया क्यों? देखिए अभी क्या हुआ है कि अभी अफ्रीकन लायन के ऊपर एक स्टडीज बाहर पाई है और उस स्टडी में क्या कहा है कि भैया जो हमने 62 जियोग्राफिकल लोकेशन देखे उसमें उनकी केयरिंग कैपेसिटी जो है, यह केयरिंग कैपेसिटी अभी काफ़ी क्या कह सकते हैं असमान दिख रही है। कैसी दिख रही है? नॉन इक्वल दिख रही है। ठीक है, और यह नॉन इक्वल होने की वजह से क्या हो रहा है कि मैन और एनिमल कंफ्लिक्ट बढ़ रहा है। साथ ही साथ इसके नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस भी हमें फॉरेस्ट में देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, क्या हुआ है देखिए कि उन्होंने जो 62 जियोग्राफिक लोकेशन देखे हैं उनमें से 41.9 यानी कि करीब करीब 42% वो रीजन में 50 से कम लायन देखने को मिले, और उनमें से कुछ ऐसे हैं जहाँ पे कैसे थे, उनमें से हमें कहीं जगह पे तो 50 से 100 भी देखने को मिले। ठीक है, तो इसी के रिगार्डिंग आपको पता होना चाहिए what is the main difference between Indian and African lion. चलिए next MCQ, patient safety rights charter was publish by. चलिए बता दीजिए भैया पेशेंट सेफ्टी राइट्स चार्टर किन्होंने किया था? W H O, U N D P, World Economic Forum, Institute of Economics. तो सही आंसर होगा इस चीज़ का डब्ल्यू एच ओ। क्यों? क्योंकि अभी इसको किन्होंने पब्लिश किया हुआ है? डब्ल्यू एच ओ ने। ठीक है, देखिए क्या हुआ है कि इनको वर्ल्ड पेशेंट सेफ्टी डे के रिगार्डिंग 17 सितंबर 2023 को सेलिब्रेट किया जाता है, और इस दिन डब्ल्यू एच ओ ने क्या किया है, रिलीज किया है पहला Patient safety rights charter, जिसकी थीम है engaging patients for patients safety, ठीक है। और इसमें हमारा जो प्रायोरिटी है यह प्रायोरिटी होगी सभी पेशेंट के राइट्स के ऊपर। चलिए ये थे हमारे करंट वाले एमसीक्यू। अब हम फटाफट फटाफट हमारी गाड़ी को आगे बढ़ा रहे हैं 2018 की ओर, क्योंकि हम देख रहे हैं UPSC के पीवाईक्यूज। पहला पीवाईक्यूज आपके सामने है, क्या पूछ रहा है? With reference to India's decision to levy on equalization tax on 6% on online advertisement services offered by non-resident entities, which of the following statement is are correct? भैया इंडिया ने जो 6% इक्वलाइजेशन लेवी लेने की बात किया हुआ है उसके रिगार्डिंग आप बता दीजिए कि यह ऑनलाइन एडवर्टाइजमेंट सर्विस के ऊपर कौन सा टैक्स लगने वाला है, ठीक है। पहला, it is introduce as a part of income tax. क्या इसको इनकम टैक्स के दौरा, इनकम टैक्स के हिसाब से हम इन्हें इनको इंट्रोड्यूस किया है। दूसरा, non resident entities that offer advertisement service in India can claim a tax credit in their home country under the double taxation avoidance agreement. तो यहाँ पे आपको पूछा है भैया बता दीजिए करेक्ट वाला, तो पहला गलत है क्योंकि यह इनकम टैक्स वाला में नहीं आता है। आपको पता होना चाहिए हमारे पास इनकम टैक्स 1961 में आता है, ठीक है। चलिए तो पहला तो गलत हो गया, दूसरा भी गलत हो गया क्योंकि इसको हमने डीटीएए में नहीं लिया हुआ है, ठीक है। डीटीएए यानी कि डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट्स में शामिल नहीं किया हुआ है। चलिए तो क्या हुआ यहाँ पे, यहाँ पे सही पूछा है और सही कौन सा आएगा, option D, neither one not two are correct. चलिए नेक्स्ट एमसीक्यू, बहुत आसान सा सवाल 2018 में UPSC ने पूछ लिया था। देखिए क्या पूछा था, India enacted the geographical indication यानी कि जीआई टैग जो है यह registration and promotion act 1990 in order to comply with the obligations to. भैया सिंपल सी बात है, आप जो जीआई टैग लेके आ रहे हो गुड्स के लिए, ये किसके रिगार्डिंग है? आईएलओ यानी कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, आईएमएफ, अंकटाड या डब्ल्यूटीओ। तो इसका सही आंसर क्या होगा? सबको पता होगा सर जी, डब्ल्यूटीओ, ठीक है। चलिए next MCQ, consider the following countries. यहाँ पे कुछ छह नाम दिए हैं और इन छह नाम में आपको क्या बताना है, which of the free trade partner of Asian. चलिए एशियन कंट्रीज के फ्री ट्रेड पार्टनर्स को बताना है। देखिए आपको पता होना चाहिए यह जो 10 कंट्री थे उसके बाद में 6 कंट्री साथ मिलके कुल 16 कंट्री के रिगार्डिंग आरसीईपी करके कुछ चल रहा था और उसके बाद इन आरसीईपी में से 15 लोगों ने यह एग्रीमेंट फाइनल किया था, ठीक है।
और जो एक बंदा बीच में निकल गया वो था कौन? वो था इंडिया, ठीक है। उसके रिगार्डिंग हम कभी आने वाले टाइम में बात करेंगे। लेकिन यह जो छह कंट्रीज थी, यह छह कंट्रीज कौन थी जिनका इन दस कंट्री यानी कि जो एशियन कंट्रीज है उनके साथ क्या था? एफ टी ए था, ठीक है। तो उनमें कौन कौन से थे? ऑस्ट्रेलिया था, बिल्कुल था। कनाडा था, था क्या? सोचिए सोचिए सोचिए, जी नहीं, कनाडा उसमें नहीं था। चाइना था, यस चाइना था। इंडिया था, इंडिया भी था। जापान था, जापान भी था। यूएसए था, नहीं यूएसए नहीं था। देखिए आपको ये छह कंट्री को कैसे याद रखना है, एक तो याद रख लेना है हमारा इंडिया और दूसरा याद रखना है चाइना। उसके बाद आपको याद रखना है ऑस्ट्रेलिया और उसके साथ वाला जुड़वा भाई कौन? न्यूजीलैंड। साथ ही साथ जापान याद रखना है और जापान के साथ याद रखना है साउथ कोरिया, ठीक है। तो यहाँ पे पहला वाला सही है, मतलब कि ए और सी में से ये आएगा, बी और डी तो हमारा गलत हो गया। दूसरा नहीं आएगा भैया, दूसरा वाला है आपके पास, ये नहीं आएगा, तो ऑप्शन क्या आ गया? ऑप्शन सी जो है हमारा यह सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट एमसीक्यू पूछ रहा है as per the NSSO seventeen round. देखिए UPSC ने ऐसे डिटेल में क्वेश्चन भी आपको पूछे हुए हैं, ठीक है। अब आपको इतना रट्टाफिकेशन नहीं लगाना है, लेकिन जब आप फर्दर स्टडी करोगे तो फर्दर स्टडी में आपको ऐसे पॉइंट्स याद रखने होंगे, ठीक है। चलिए क्या पूछा है कि situation assessment survey of agriculture household जो एनएसएसओ ने किया है उनके रिगार्डिंग तीन सेंटेंस दिए हैं, उनमें से करेक्ट वाला सेंटेंस बताना है। पहला, Rajasthan has the highest percentage share of agricultural household among its rural household. दूसरा, out of the total of agricultural household in country a little over 60% belong to OBCs. तीसरा, in Kerala a little over 60% of agricultural household reported to have received maximum income from source other than agriculture activities. अब यहाँ पे आप सबको पता होगा कि सर जी 60% से, से ज़्यादा ओबीसी थोड़ी ना है, हमारे देश में ही नहीं है तो हाउस होल्ड कैसे होंगे। यह करीब करीब 40 या 45% के आसपास है, ठीक है। तो दूसरा सेंटेंस कैसा है हमारा, गलत है। अब जैसा ही आप दूसरा गलत करोगे तो ए कटा, बी कटा और डी कटा, हमें हमारा आंसर मिल गया ऑप्शन सी। जबकि मुझे पता भी नहीं है कि ऑप्शन एक सही है, सॉरी सेंटेंस एक सही है या सेंटेंस तीन सही है, लेकिन मैं दोनों को टिक मार्क करके आ रहा हूँ और यह मेरा कैसा है, यह मुझे दे के जाएगा दो मार्क्स, किसके लिए, IAS बनने के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
सात नाम दिया है, उनमें से आपको क्या देखना है? The cabinet committee on economic affair has announce the minimum support price for which of the above. चलिए एमएसपी जो दिया जाता है 23 प्लस वन, तो उनमें आपको बताना है भैया कौन कौन सा इसमें एमएसपी जारी किया जाता है। ठीक है, क्या लिखा है? Areca nut, barley, coffee, finger millet, ground nut, sesamum, turmeric. अब मुझे एक चीज़ पता है भैया, जो शौकीन वाली चीज़ होगी ना, यह एमएसपी में नहीं आएगी। ठीक है, तो शौकीन, शौकीन वाली कौन सी चीज़ है? तो कॉफ़ी जो है यह ज़्यादा ही शौकीन वाली चीज़ है। ठीक है, तो तीन नंबर को तो आएगा नहीं। चलिए मैं क्या करता हूँ, ऑप्शन एक तीन है, चलिए भाई तू चला जा। सी में भी तीन है, भाई तू भी नहीं मेरा आंसर बन पाएगा। डी में भी तीन है, भैया तू भी नहीं मेरा आंसर बन पाएगा। तो मुझे मिल गया मेरा आंसर दो चार पाँच और छः। क्या है? दो पाँच, सॉरी दो चार पाँच और छः। ठीक है, मतलब टर्मेरिक में भी हम नहीं देते हैं, कॉफ़ी में भी नहीं देते हैं और अरेका नट में भी नहीं देते हैं। ठीक है, so option B is the right answer. चलिए ये थे हमारे आज के एमसीक्यू। अगर आपको दिल से ये वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो आपको करना है हमें सपोर्ट। ठीक है, इस चैनल से ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने दोस्तों के साथ, अपने Telegram ग्रुप्स के साथ शेयर करें। ठीक है, चलिए थैंक यू।